नमस्कार दोस्तों, सक्सेस पॉइंट में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, प्रतिशत के अंतर्गत आज हम वस्तु के मूल्य में कमी या वृद्धि से संबंधित प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। इसमें जो हमारा पहला टाइप का क्वेश्चन है वो है चीनी के मूल्य में 30% की वृद्धि हो जाने पर एक परिवार को चीनी की खपत में कितने प्रतिशत की कमी कर देनी चाहिए कि परिवार के खर्च पर कोई प्रभाव ना पड़े। दोस्तों, इसमें जो सबसे मुख्य बात यह है कि इसमें चीनी का मूल्य दिया नहीं है, बस ये दे दिया है कि इसके मूल्य में 30% की वृद्धि हो जाने पर। तो हमको सबसे पहले क्या करना है कि ये जो चीनी का प्रारंभिक मूल्य है, मतलब चीनी का मूल्य हमें मानना पड़ेगा कि हमने मान लिया यहाँ पे कि चीनी का जो प्रारंभिक मूल्य था वो सौ रुपये था। अब इसमें बोल रहा है क्वेश्चन में कि चीनी के मूल्य में तीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाने पर, तो हम मान लेते हैं कि जो हमारा प्रारंभिक मूल्य सौ रुपये था, इसमें तीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाने के पश्चात जो चीनी का मूल्य हुआ वो एक सौ तीस रुपये होता है। क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखें तो अगर हम सौ में अगर सौ का अगर हम तीस प्रतिशत निकालेंगे तो तीस रुपये आएगा। तो ये तीस रुपये अगर हम इसमें सौ रुपये में अगर हम ऐड कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, एक सौ तीस। तो बढ़ने के बाद मतलब तीस प्रतिशत की जब वृद्धि हो गई उसके बाद चीनी का मूल्य कितना हो गया, एक सौ तीस हो गया। अब हम प्रारंभिक मूल्य को मान लेते हैं एक्स और जो बढ़ने के बाद वृद्धि होने के पश्चात का जो मूल्य है उसको मान लिया हमने वाई। दोस्तों, इसे हम एक ट्रिक से सॉल्व करेंगे। इसके लिए जो मैंने ट्रिक बनाया है वो है प्रारंभिक मूल्य और वृद्धि होने के पश्चात का मूल्य, दोनों का अंतर बटा वृद्धि होने का मूल्य, मतलब वृद्धि होने के पश्चात का मूल्य गुणे सौ। तो प्रारंभिक मूल्य हमारा एक्स जो था वो सौ रुपये था और जो वाई था मतलब कि वृद्धि होने के पश्चात ये हमारा एक सौ तीस था। इन दोनों का अंतर कितना हुआ, तीस। अब नीचे क्या है, वाई। वाई क्या है हमारा, वृद्धि होने के पश्चात का मूल्य। वृद्धि होने पर कितना मूल्य हो गया था हमारा, एक सौ तीस। तो तीस बटा एक सौ तीस गुणे सौ, एक शून्य से एक शून्य गया तो तीन का गुणा सौ में हुआ तीन सौ, तीन सौ बटा तेरह। तीन सौ अगर हम तेरह से डिवाइड करेंगे तो यह आएगा तेईस सही एक बटा तेरह परसेंट। यानी कि अगर हम चीनी के, चीनी का जो खपत है उसमें अगर हम तेईस सही एक बटा तेरह परसेंट की अगर कमी कर दें तो परिवार के खर्च पे क्या होगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो हमारा आंसर क्या हुआ, तेईस सही एक बटा तेरह। दोस्तों, अब जो हमारा नेक्स्ट टाइप है इसमें वो है चीनी के मूल्य में 20 प्रतिशत की कमी होने के पश्चात, इसके पहले क्या था, वृद्धि हो रहा था, यहाँ पे क्या हो रहा है, कमी हो रहा है। तो चीनी के मूल्य में 20 प्रतिशत की कमी होने के पश्चात एक परिवार को उसकी खपत में कितने प्रतिशत की वृद्धि कर देनी चाहिए कि उसके खर्च पर कोई प्रभाव न पड़े। दोस्तों दोस्तों उसमें क्या होता था, इसके पहले वाले क्वेश्चन में क्या था कि वृद्धि हो रहा था चीनी के मूल्य में, लेकिन यहाँ पे चीनी के मूल्य में क्या हो रहा है, कमी हो रहा है। तो क्वेश्चन हमारा थोड़ा सा इससे अलग है, पहले वाले से दूसरा वाला थोड़ा सा अलग है। इसमें क्या करना है हमको कि 100 तो हम यहाँ भी मानेंगे, चीनी का जो मूल्य है प्रारंभिक मूल्य, यहाँ भी हमको 100 मानना ही पड़ेगा, लेकिन वहाँ वृद्धि होता था तो यहाँ एक सौ तीस हो गया था, 30 परसेंट की वृद्धि होने के पश्चात वहाँ 130 हुआ था, यहाँ पे 20 परसेंट की कमी हो रही है। तो चीनी का मूल्य 100 रुपये था, उसमें 20 परसेंट की आ, कमी हो गई, तो चीनी का मूल्य कितना हो गया, 80 रुपये हो गया। तो यहाँ भी हम क्या करेंगे कि दोनों का अंतर निकालेंगे बटा जो हमारा कमी होने के पश्चात का जो मूल्य होगा वो रखेंगे और गुणे क्या करेंगे, 100। तो यहाँ पे क्या हुआ हमारा, दोनों का अंतर 20 रुपए, 20 बटा अस्सी, अस्सी जो है हमारा ये कमी होने के पश्चात का मूल्य है। तो 20 बटा अस्सी गुणे 100, 20 को मैंने अस्सी को 20 एकम 20 और 20 चौका 80, तो यहाँ पे क्या होगा मेरा एक बटा चार, एक बटा चार गुणे सौ, मतलब कि सौ बटा चार, सौ को मैंने चार से डिवाइड किया, कितने बार में गया, 25 बार में। तो हमको क्या करना पड़ेगा कि चीनी के खपत में 25 प्रतिशत की हमको वृद्धि करनी पड़ेगी। तो इससे क्या होगा कि उसकी, उस परिवार के खर्च पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। दोस्तों अब जो हमारा अगला टाइप का क्वेश्चन है वो है सेब के मूल्य में 25 प्रतिशत की कमी होने पर एक ग्राहक को 240 रुपए में 2 केजी अधिक सेब मिलते हैं, तो सेब का वर्तमान मूल्य क्या होगा। तो दोस्तों इसके लिए जो ट्रिक है मेरे पास, उसमें क्या करना है, सबसे पहले जो रुपए में दिया होगा, मतलब कि यहाँ दिया है ना एक ग्राहक को 240 रुपए में, तो ये जो 240 है उसको हमको यहाँ रखना है गुणे प्रतिशत, जो जितने प्रतिशत की कमी या वृद्धि बोले, यहाँ कमी दिया है यहाँ वृद्धि भी दे सकता है, तो 25 प्रतिशत कहाँ रखेंगे हम, यहाँ इस प्रतिशत की जगह पे, बटा 100 गुणे मात्रा। मात्रा क्या है कि जैसे कि 240 रुपये में 2 केजी अधिक सेब मिलते हैं, तो ये जो 2 केजी सेब दिया है ना कि अधिक मिल रहे हैं, यही मात्रा है, इसको हमको कहाँ रखना है, 100 गुणे मात्रा, ठीक है। तो इसको हम हल कर देंगे तो मेरा क्या आ जाएगा, वर्तमान मूल्य। तो हम आइए इसको जो मेरा वैल्यू है उसको पुट करते हैं। यहाँ जो रुपया दिया था वो 240 था, गुणे जो प्रतिशत दिया था वो 25 प्रतिशत था, सौ गुणे मात्रा कितना दिया था? दो के जी। तो पच्चीस से सौ चार बार में कटा, चार से दो सौ चालीस साठ बार में गया, साठ को दो से भाग देंगे आप तो कितना आएगा? तीस। यानी कि जो सेब का जो वर्तमान में मूल्य है वो कितना है? तीस रुपए प्रति केजी। ठीक है, यही हमारा आंसर। दोस्तों इसी तरह का एक क्वेश्चन है, सेब के मूल्य में 25 प्रतिशत की कमी होने पर एक ग्राहक को 240 रुपए में दो केजी अधिक सेब मिलता है। क्वेश्चन इसके पहले वाला ही है, दोनों क्वेश्चन सेम है, बस वहां क्या था, वहां पे वर्तमान मूल्य पूछा था सेब का और यहाँ पे सेब का प्रारंभिक मूल्य पूछ रहा है, मतलब कि उसके मूल्य में कमी होने के पहले का मूल्य। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, हमारा ट्रिक वही रहेगा, ऊपर का सब सेम रहेगा। यहाँ पे क्या करना है कि 100 प्लस माइनस वृद्धि या कमी। अब ये क्या है, यानी कि अगर क्वेश्चन में बोले, जैसे यहाँ बोला है कि 25 परसेंट की कमी, तो यहाँ पे जब 25 परसेंट की कमी बोल रहा है तो हम 100 में से घटा देंगे। यहीं पे अगर बोलता कि 25 प्रतिशत की वृद्धि, तो हम क्या करते, 100 में जोड़ देते। तो इसमें बस यही एक चेंज करना है, उसके बाद बाकी सब कुछ सेम रहेगा, जैसे यहाँ मात्रा रहेगा, है ना। उसके बाद क्या करना है कि जो भी हमारा वैल्यू दिया हुआ है सब हमको बारी बारी से पुट करते जाना है। तो रुपए हमारा कितना था, दो सौ चालीस रुपये में बात हुआ था, दो सौ चालीस रुपये गुणे पच्चीस प्रतिशत की कमी हो रही है बटा सौ माइनस पच्चीस, पच्चीस माइनस पच्चीस क्यों, क्योंकि कमी बोल रहा है, तो सौ माइनस पच्चीस हो गया पचहत्तर गुणे दो के जी, ये हमारा मात्रा है। तो पच्चीस से पचहत्तर गया तीन बार में, तीन से दो सौ चालीस गया हमारा अस्सी बार में, अस्सी को अगर हम दो से भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा, चालीस बार में। तो जो हमारा सेब का प्रारंभिक मूल्य था वो कितना था, चालीस रुपए प्रति केजी। तो दोस्तों आज हम लोगों ने देखा कि कैसे वस्तु के मूल्य में वृद्धि या कमी होने से संबंधित जो क्वेश्चंस बनते हैं उनको किस तरह से सॉल्व किया जाता है। तो दोस्तों हमारा आज का वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
Thanks for watching. Please like and subscribe my channel Success Point.